Welcome to Zero Loss Option Trade. दोस्तों, कई बार मैंने आपसे एक बात कही है कि अगर आपको बहुत पैसा चाहिए, बहुत अमीर बनना है, तो सबसे पहले उसको चांद समझना बंद कर दीजिए। अगर आप पैसे को सिर्फ एक आइडिया नहीं समझते और अगर ये समझते हैं कि पैसा हर प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा, वो आपको सब कुछ दे देगा, तब तक पैसा आपको नहीं मिलेगा। दोस्तों, पैसा आपको तभी मिलता है जब आप समझ जाएं कि ये सिर्फ एक नंबर है। मतलब जब आप उसको जिंदगी समझ के उसके पीछे भागेंगे वो नहीं मिलेगा। मेरी एक थ्योरी है जो ऐसा कहती है कि अगर कोई इंसान ये कहता है कि मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बस ये एक चीज दे दो भगवान, ऊपर वाले मुझे ये एक चीज दे दे, तो ऊपर वाला कहेगा कि ये एक चीज छोड़, बाकी जो चाहिए वो ले ले। तो सर झुकाओगे तो पत्थर देवता हो जाएगा, इतना मत चाहो उसे वो बेवफा हो जाएगा। हम लोग बात कर रहे हैं कि हमारा माइंडसेट ही कैसे हमारी जर्नी में सबसे बड़ी बाधा बनता है, और माइंडसेट को समझना है, समझ के जब हमको प्रॉब्लम समझ में आएगी तभी जाके उसमें कुछ चेंज कर पाएंगे। तो लोग अमीर क्यों नहीं होते? क्योंकि वो रग रग से गरीब हैं। लोग जेब से गरीब नहीं होते, पहले वो इधर से गरीब होते हैं। और कुछ लोग कहेंगे कि अरे सर क्या बात कर रहे हैं, हमारे पास तो कितना पैसा है, दो करोड़ तो मेरे अकाउंट में रखा है, दो करोड़ का पोर्टफोलियो है। ये नंबर से बात नहीं बनेगी दोस्तों। अमीरी का मतलब यह है कि जो तुमको चाहिए उसके लिए इनफ पैसा और टाइम आपके पास है कि नहीं। अब मुझे कुछ नहीं चाहिए और पता लगा कि मैं अपनी जिंदगी अपने जो रिसोर्सेज हैं उनके साथ गुजार सकता हूं और मेरे पास टाइम भी है, आज़ादी भी है और मैं मस्ती करने के लिए तैयार हूं, तो फिर मैं अमीर हूं। अगर किसी के पास सौ करोड़ रुपया हो और उसको खाना खाने के लिए टाइम नहीं है, अपनी बीबी के साथ वक्त गुजारने के लिए टाइम नहीं है, बच्चे उसके बर्बाद हो रहे हैं और वो चाहता है कि वो कुछ और बन जाए, तो फिर वो गरीब रहेगा। तो इसलिए मैं बात कर रहा हूं कि इस गरीबी को समझे बगैर हम ट्रेडिंग में बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकते, इन्वेस्टमेंट में बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकते। उसका आप सीधा-सीधा बात करता हूं कि कहां फर्क पड़ता है। जब बाजार गिरता है, अभी आपने देखा कि निफ्टी में करेक्शन आ गया, अभी आपने देखा कि आईआरसीटीसी 6300 से गिरते गिरते कहां तक पहुंच गया था, स्प्लिट के बाद 640 का लो बना दिया था, मतलब इकतीस सौ बत्तीस सौ रुपए का लेवल बन गया था। तो जब इस तरह की अपॉर्चुनिटी आई थी, क्या सबको अपॉर्चुनिटी लग रही थी? क्यों नहीं लग रही थी? उसके पीछे कारण है। मैं आपको ऐसे बोलूंगा कि नहीं डरो मत और बस ये तो भाव आ ही जाने वाले हैं, लेकिन आदमी अपने आप से ये कहेगा कि 6000 के ऊपर बिक रहा था तब मैं वहां बेचा नहीं, वहां खरीद रहा था और अब यहाँ नीचे आ गया तो मैं सोच रहा हूं कि सौ, दो साल में चार साल में भाव आ जाएंगे, तो मैं ये टेंशन क्यों कमाऊं?
अब अगर आप गरीब हैं तो दिक्कत यह होगी कि आपको ये तो दिखा कि मेरा पैसा कम हो गया होल्डिंग में, लेकिन इधर एक अपॉर्चुनिटी है ट्रेडिंग के लिए, वो बिल्कुल भी नहीं दिख रही है। इसको कहेंगे गरीबी। अब मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि तीन हज़ार का ये आने वाले साल भर के अंदर भी छह हज़ार हो जाए, ऐसा होगा ज़रूरी है। नहीं, बिल्कुल नहीं। लेकिन जो ये अपॉर्चुनिटी देखे कि तीन हज़ार पे एक ठीक ठाक या अच्छी क्वांटिटी आप ट्रेडिंग के लिए लिए हो और उसको बत्तीस सौ रुपए में बेच के बाहर आ गए, दो सौ रुपए बाहर आ चुके हैं तो धीरे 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 आपके दिमाग में ये बात आ जाती है कि मेरा जो बीस लाख रुपए का पोर्टफोलियो है, वो तो इस गिरावट या करेक्शन की वजह से सत्रह लाख रुपए दिख रहा है, तीन लाख रुपए अभी माइनस है। लेकिन मैं अगर इंट्राडे में पाँच हज़ार या दस हज़ार के बीच में कोई नंबर क्रिएट कर पा रहा हूँ तो मुझे ब्रेकअप्स में दिख जाएगा टुकड़े टुकड़े में दिख जाएगा कि पाँच या दस हज़ार के एवरेज से अगर बात करूँ तो तीस दिन या साठ दिन के अंदर ये तीन लाख रुपया मेरा मुझे रिकवर होता हुआ दिखता है। तो ये प्रॉब्लम साठ दिन, सौ दिन से ज़्यादा की नहीं है। और जब आप ये अपने आप को समझा पाते हैं तो होता यह है कि जो आप सोच रहे हैं सौ दिन में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, यकीन कीजिए वो चालीस दिनों में प्रॉब्लम गायब ही हो जाएगी। आपको नज़र आएगा कि आपने इंट्राडे में भी कुछ पैसा बना लिया और इतने में बाज़ार में भी इतनी शॉर्ट कवरिंग आ गई है कि आप जो लॉस देख रहे थे वो लॉस भी खत्म होने को आया है। <coughs> तो इसलिए दोस्तों बात कर रहा था मैं कि गरीबी दिमाग से निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब गरीब को डर किस बात का लगता है? वो एक बार बाज़ार गिरता है तो सबसे पहले उसको एक ही बात नज़र आती है कि ये कभी दोबारा ऊपर आएगा कि नहीं आएगा। और अगर किसी ने कहा कि इसको तो छह महीने, एक साल, दो साल लग जाएँगे तो वो ऐसे बात करेगा कि बस उसको कैंसर है, पंद्रह महीने के बाद तो अगला सूरज देखेगा ही नहीं। तो ये जो घबराहट है कि मुझे जल्दी है, मुझे जल्दी है, ये लक्षण किसका है? ये लक्षण है गरीबी का, इधर की गरीबी की बात कर रहा हूँ दोस्तों। भले आपके पास पाँच करोड़ हो, भले आपके पास पचास करोड़ हो, हमारे शहर में हम ऐसे गरीब देख सकते हैं कि उन्होंने कोई इंडस्ट्री या एक बड़ा बिज़नेस सेट किया, बहुत सारे लोग भरोसा करने लगे थे, बहुत सारे लोग उनके क्लाइंट बन रहे थे, लेकिन उनके पास विजन नहीं था, तो उन्होंने क्या किया, उस पैसे के साथ कोई स्कैम किया और वो पचास करोड़ लेके भाग गए। ये छोटा विजन है ना, एक बड़ा विजन होता तो क्या करता आदमी, उस पचास करोड़ को आने वाले समय में 500 से हज़ार करोड़ बनाने की यात्रा करता और उस दौरान उसको जो मिलता वो सिर्फ़ पैसा नहीं मिलता, नंबर नहीं मिलता, उसके साथ पूरी ज़िंदगी का तजुर्बा मिलता और सिर्फ़ उसकी ज़िंदगी में मज़ा नहीं आता, हज़ारों लोगों की ज़िंदगी पॉजिटिवली अफेक्ट होती है। तो ये अमीरी यहाँ होनी चाहिए, तब जाके आपके पास पैसा आएगा।
तो गरीब लोग क्या करते हैं, उनका एक लक्षण आपको चेक करना पड़ेगा कि क्या आपके दिमाग में ये बात आती है कि मैं छोटा सा पैसा लगाऊँ और मेरा पैसा डबल हो जाए। जैसे आईआरसीटीसी आपके सामने 6000 से घट के साढ़े तीन हजार हो गया, तो आपने 10 शेयर ले लिए और अब आप सोच रहे हैं कि साढ़े तीन हजार से जब पचपन सौ हो जाएगा या छह हजार हो जाएगा तो मेरा पैसा डबल हो जाएगा और मैं बैठा हुआ हूं। तो छोटा सा पैसा लगा के एक अनरिजनेबल एक्सपेक्टेशन के साथ आप वेट कर रहे हैं कि अब ये भागेगा, फिर से वही हो जाएगा जहां से गिरा है। ये काम कर रहा है गरीब आदमी। और इसके अगेंस्ट जो अमीर है यहां से, जो सही ट्रेडर या इन्वेस्टर बनने का माइंडसेट रखता है, भले उसके पास 1 लाख रुपया, लेकिन वो अल्टीमेटली आगे जाने वाला है। दोस्तों मैं पूरी कहानी आपके साथ शेयर करूंगा कि कैसे मैं घोर गरीब था, घोर गरीब, मतलब ऐसा समझ लो कि मेरी जेब से 50 रुपया 100 रुपया गिर जाए तो मैं 2 दिन तक मुस्कुराने को तैयार नहीं था। और धीरे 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 ठोकरें खाते खाते, डरते डरते, छोटे छोटे निर्णय लेते लेते, बहुत सारी गलतियां करते करते मुझे ये बात समझ में आ गई कि डरने से कुछ नहीं मिलेगा भाई, फेस करना पड़ेगा, लड़ना ही पड़ेगा, आगे ही जाना पड़ेगा, नहीं तो कुछ होने वाला नहीं है। और धीरे धीरे चीजें फेमिलियर होती चली जाती है। तो मैं यहां पे बात कर रहा था कि आप छोटा सा पैसा लगा के और सोचते हैं कि ये अनरिजनेबली 2 गुना 3 गुना हो जाए, जबकि जो सही ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग का माइंडसेट रखते हैं वो लोग क्या सोचते हैं, वो लोग एक रिजनेबल अमाउंट अपने कैपिटल का डालते हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि आपके पास 5 लाख है तो आप 50 लाख के या 25 लाख के ट्रेड करो, बिल्कुल भी नहीं। ऐसी गलती तो लोग करते ही नहीं। 5 लाख में से वो 3 लाख का मार्जिन यूज करके हो सकता है 10 लाख की पोजीशन बना ले इंट्राडे में, और वहां से आधा परसेंट कमा के एक बार में बाहर आ गए, 5,000 रुपया हो गया। फिर उस 5,000 में से एक हज़ार डेढ़ हज़ार का स्टॉप लॉस एक बार और यूज किया तो वो 9,000 हो गया। अब ताकत ये है कि 2-3 हज़ार का स्टॉप लॉस यूज करे तो कोई बहुत बड़ा स्ट्रेस नहीं है। वो ऐसे लगा के छोड़ के चले गए। उनको ये ऐसा था कि 3-4 हज़ार और मिल जाएंगे शायद, लेकिन, लेकिन जब वो शाम को वापस आते हैं तो पता लगता है कि 22,000 और आ चुका है। तो वो 8-9 हज़ार में संतुष्ट हैं। उनको लगता है कि हाँ मुझे जो मिलना चाहिए रिजनेबली वो मिल गया और मैंने कोई ऐसा रास्ता नहीं खोला रिस्क का कि मैं बर्बाद हो जाऊं। और उसके बाद कैलकुलेटेड रिस्क लेके मैं निश्चिंत होके जब छोड़ के गया अपनी पोजीशन को सही तरीके से स्टॉप लॉस लगा के, सही तरीके से स्टॉप लॉस मतलब ट्रिगर प्राइस और सेलिंग प्राइस में एक ऐसा गैप रखा कि उस पे से स्टॉप लॉस कूद के नहीं जा सकता। कभी-कभी आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि एसएल और ट्रिगर प्राइस की जो गैप है वो प्रॉपर नहीं होती। तो दोस्तों सही वॉल्यूम में सही तरीके से स्टॉप लॉस लगा के आप उसको छोड़ के चले गए, या फिर आपने पोजीशन हेजिंग के साथ बनाई कि अचानक से अगर कुछ भी उल्टा सीधा कयामत आ गया तो भी मेरे साथ कोई बड़ा हादसा हो ये पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि मैंने दोनों दिशाओं का अरेंजमेंट कर रखा है। हेजिंग किसको कहते हैं कि अगर मैंने फ्यूचर खरीद रखा है तो साथ में पुट भी खरीद रखा है, अगर तेजी होगी तो फ्यूचर पैसा देगा, अचानक से बर्बाद हो जाए वो शेयर तो मुझे पुट बहुत सारा पैसा दे देगा ताकि मेरे नुकसान की बड़ी भरपाई हो जाए। तो इस तरीके से आप जब काम करते हैं तब बात बनती है। तो आप, आप चाहते कम है और आपको मिलता ज्यादा है, इसका मतलब आपका अमीरी का माइंडसेट है। तो अमीरी के माइंडसेट में आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो भी आदमी दिमाग से गरीब है वो हमेशा किसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मौके का इंतजार करता रहता है। वो हमेशा बोलता है कि यार ऐसा कोई शेयर पकड़ के दिखाओ ना, ये पाँच सौ रुपए से आईआरसीटीसी, मतलब तीन सौ का इशू प्राइस था, पर चलो छह सौ सात सौ कहीं पे भी एंट्री में कर लेता और मेरा छह हजार बिक जाता, दस गुना हो गया पैसा यार, मजा आ जाता। ऐसी कोई चीज दोबारा मिले तो बताओ, आपको क्या लगता है? आप तीन सौ रुपए का इशू प्राइस वाले शेयर को सात सौ रुपए में कितना खरीद लेते हैं? तीन सौ का सात सौ जब लेने की बात आ रही थी, वहां पे जाइए, उस मेमोरी में, उस ईमानदारी से उस जगह वापस जाइए। और जब आपको किसी ने कहा था कि तीन सौ का ये इशू प्राइस है, सात सौ में मिल रहा है, तो आपने कहा अरे यार क्या बात कर रहा है, डबल से तो ज्यादा हो चुका है, अभी यहाँ पे लेके करेंगे क्या, चलो तुम बोलते हो तो बीस शेयर ले लेता हूं। और फिर दिमाग में यही बात है कि तीन सौ का सात सौ है भाई, तो कब तक रुक लोगे, नौ सौ, ग्यारह सौ, और फिर आप बाहर निकल जाओगे। अगर आपके पास ऐसा कोई माइंडसेट हो कि नहीं ठीक है, मैं एक कैलकुलेटेड रिस्क लेके इसके दिन के या वीक के लो पे स्टॉप लॉस लगा के चल रहा हूं, मेरे पास जीटीसी ऑर्डर है, है ना, कि मतलब जब तक वो प्राइस आएगी तब तक वो मेरा ऑर्डर वैलिड रहेगा, ऐसा कोई ऑर्डर लगा के आपने छोड़ रखा है तो फिर ठीक है। जीटीटी ऑर्डर होता है गुड टिल ट्रेड, है ना, तब तक वो बना रहता है। ऐसी कोई अरेंजमेंट करके और आप वेट करते रहे तो आपके पास वेट करने का सही मैकेनिज्म है, आपकी व्यवस्था है ऐसी कि ग्यारह सौ का ये पाँच सौ होने गया तो साढ़े नौ सौ में बिक जाएगा, नहीं तो ये पंद्रह सौ होने दो, दो हज़ार होने दो, एक बार बुक करता हूँ फिर वापस नीचे आके चलने लगे, फिर से पोजीशन बना लूंगा, फिर स्टॉप लॉस लगाऊंगा। और साथ-साथ आप ये समझते जा रहे हैं कि अगर हायर लेवल है तो अपनी क्वांटिटी थोड़ी कम कर ली, लोअर लेवल है तो अपनी क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा ली, और सारे डिसीजन बाजार के भरोसे नहीं हो रहे। सारे डिसीजन में आप अपने तजुर्बे को, अपने कैलकुलेशन को, अपनी रिस्क एपेटाइट को ठीक से कैलकुलेट करके काम कर रहे हैं, फिर आप नहीं हारेंगे दोस्तों।
तो अमीर लोग क्या करते हैं, बहुत लंबे समय के लिए ये कैलकुलेट करते हैं कि पाँच साल में अगर दस साल में बारह साल में एफडी मेरा पैसा डबल कर सकती है, तो मैं यहाँ पे अगर धीरे धीरे रोज का point two point five percent भी बढ़ाता रहूँ, <coughs> उसमें भी कभी गलती हो जाएगी तो ठीक है। जैसे मैं कार चलाता हूँ, कार चलाता हूँ और पंचर हो जाता है साल में दो बार, और हो सकता है मुझे दो चार किलोमीटर के लिए यहाँ वहाँ किसी से लिफ्ट लेके जाना पड़े, इसका मतलब मैं कार नहीं छोड़ दूंगा। तो ये अप्रोच के साथ में, क्योंकि अगर कोई काम आपको करना है, अगर कोई खेल आपको खेलना है, तो उसके जो भी रूल्स हैं वो स्वीकार करने पड़ेंगे। आप उसमें कोई बहानेबाजी या टालम टाल की बात नहीं कर सकते। तो अमीरी की वो मानसिकता जब आप लेके आएंगे ना, तभी जाके आप अमीर बन पाएंगे दोस्तों। तो अधिकतर लोगों के साथ बात ये होती है कि जब वो लॉस कर देते हैं तो अपने आप को कई तरीके से वो परेशान करते हैं, बल्कि टॉर्चर करते हैं कि आपने पाँच हज़ार रुपये का नुकसान कर दिया, अब आप सोच रहे हैं कि अरे यार मैं ऐसे लोगों के साथ रहता हूँ, मेरे आसपास कई लोग की बीस हज़ार रुपये मंथली सैलरी है। कल वाइफ कह रही थी कि चलो पिक्चर दिखाने चलो, हज़ार दो हज़ार का खर्चा था, मैं वहाँ उससे लड़ाई कर लिया, मैंने कहा रहने दो, बच्चे होटल में खाना खाने को कहते हैं, मैं उसके लिए मना कर देता हूँ और आज पाँच हज़ार रुपये मैंने पानी कर दिए। तो दोस्तों ये दोनों चीज़ें मिला के अपने आप को टॉर्चर मत कीजिए। अगर यह पाँच हज़ार एक झटके में जा सकते हैं तो अगर सही तरीका आप ढूंढोगे तो सात हज़ार वापस भी आ जाएंगे। और दूसरी बात, अगर आपको लगता है हाँ गलती हुई है, तो उस गलती को ऐसे उससे भागने की बजाय उसके पैमाने को कम कीजिए। आप पाँच हज़ार का स्टॉप लॉस लेने के बजाय पाँच सौ का स्टॉप लॉस लेके पहले समझने की कोशिश करो ना। तो अपने आप को अगर आपने ये सोचा है कि आज पाँच हज़ार कमा लिया तो बाईस ट्रेडिंग डेज में एक लाख दस हज़ार रुपया मिलेगा, ये है बचकानी हरकत, ये है गरीबों की हरकत। वो ये सोचते हैं कि बस ऐसी रोज रोज चीजें होती रहेगी। क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूं। आपके चाहने से कुछ नहीं होगा, बाजार क्या चाहता है, हालात क्या चाहते हैं। ऐसे ही अगर आपको एक दिन पांच हजार का नुकसान हो गया और आपने सोचा ऐसे तो तीस दिन में डेढ़ लाख खत्म हो जाएंगे, क्यों? हम क्या घास खाते हैं? क्या पांच हजार रुपए का नुकसान दो दिन होने के बाद में हम क्वांटिटी कम नहीं करेंगे? हम स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे? क्या हम हेजिंग नहीं करेंगे? कुछ तो हम तरीका ढूंढेंगे। हम क्या तीस दिन तक लगातार पांच हजार रुपया खोते रहेंगे? आप जितना डम्ब अपने आप को समझने लग जाते हैं बुरे समय में, उतने आप है नहीं। मुझे यकीन है कि आप लोग बहुत स्मार्ट हैं, लेकिन सबसे बड़ी कमी है दुनिया की सेल्फ डाउट। हमको दुनिया के हर इंसान पे भरोसा होता है, लेकिन अपने आप पे भरोसा हमको बहुत आखिर में होता है दोस्तों। इसीलिए तो डिसिप्लिन नहीं आता हमको। अभी तक जो भी डिसिप्लिन स्कूल वगैरह में सिखाया गया है, उसमें हमेशा कोई ना कोई आदमी था जो आपको जबरदस्ती डिसिप्लिन थोप रहा था, थोप रहा था। लोग कह रहे थे कि एग्जाम आ गई, पढ़ाई करो। लोग कह रहे थे कि चलो नाखून काट के आओ, बाल बना के आओ, कपड़े कौन से पहन रखे हैं, टाई क्यों नहीं पहनी है। हर जगह कोई ना कोई आपको जबरदस्ती किसी चीज के लिए धकेल रहा था, ये बताए बगैर कि क्यों मैं ऐसा क्यों करूं, इससे मुझे क्या फायदा मिलेगा।
और किसी दिन अगर वो बात आपको समझने की फुर्सत मिल गई और फिर आप करने लगे, तो फिर आप, आपको कोई बताने वाला हो इसकी जरूरत नहीं है दोस्तों। मैं अभी जिस एज में हूं तो मैंने अपने बचपन में कितनी बार देखा कि हम दो हमारे दो, हम दो हमारे दो, ऐसे करके परिवार नियोजन का, फैमिली प्लानिंग का इतना एडवर्टीजमेंट था। हर जगह बोर्ड लगे होते थे, दूरदर्शन में एड वेड आते थे, लोग जैसे सुन रहे हो पर वो मान वान कोई नहीं रहा था। तब चार चार पांच पांच बच्चे पैदा हो रहे थे। और फिर धीरे धीरे सोशल चेंजेस होते हैं, कहीं ना कहीं आपके सबकॉन्शियस में वो मैसेज जा रहा है और साथ में हालात बदल रहे हैं। अब आप बोलिए हम दो हमारे दो, तो वो बोलेंगे भाई दो क्यों, हमारा तो एक ही काफी है, इससे ज्यादा हम पाल नहीं पाएंगे, स्कूल वाले मार देंगे, दो लाख रुपया साल का, एक लाख रुपया साल का तो वो मांग रहे हैं, एक एक बच्चे के कपड़े लेने जा रहे हैं, दस दस हजार रुपये तो वहीं खर्च हो जा रहे हैं, फिर उसको फोन चाहिए, आईफोन भी मांग रहा है एक आठ साल का बच्चा, कैसे होगा? तो चीजें अपने आप हो जाएगी जब आप समझ जाओगे। इसलिए दोस्तों मैं बात करता हूं कि डिसिप्लिन आपके अंदर आएगा जब आप चीजें खुद देखेंगे। और कभी-कभी जब आप शुरू में गलती करते हैं ना, तो आपको ऐसा लगता है कि यार मेरा कुछ नहीं होगा यार, मैं मेरे अंदर पता नहीं कुछ इस तरह का सटोरिया या ऐसा फितरती आदमी बैठा है कि जो समझेगा ही नहीं। लेकिन हम कब तक नहीं समझते, जब तक हमको ऐसा लगता है कि ऐसा तो एक बार हो गया, लेकिन जरूरी नहीं ऐसा बार-बार होगा। <clears throat> हमारा दिमाग साइंटिफिक है, वो ये देखना चाहता है कि क्या सचमुच ऐसा ही होता रहेगा। तो जब आप छोटे-छोटे एक्सपेरिमेंट करते हैं ना, और जब आपको बार-बार वो चीज़ रिपीटेडली दिखती है, तब फिर आपका दिमाग मान लेता है। और इसमें सबसे ज़्यादा आपको कौन सी चीज़ सपोर्ट करती है, वो सपोर्ट करती है आपका डेटा, रिकॉर्डेड डेटा। रोज आप ट्रेड कर रहे हैं, आपने लिखा है कि मैंने सुबह ये तीन ट्रेड किए, दोपहर में तीन ट्रेड किए, इसमें इतना स्टॉप लॉस हुआ, इस, इतना प्रॉफिट मिला। आपको बार-बार पता लग रहा है ऑप्शन वाले में तो मैंने पैसा खो दिया है, इंट्राडे वाले में इक्विटी कैश में मुझे प्रॉब्लम नहीं होती है, और दो तीन दिन बाद तो शेयर ऊपर बिक ही जाता है अगर सही ढंग से मैंने देख के उठाया है तो। ऐसे कर करके जब मुझे ये बात समझ में आती जाएगी तो अब जो कुछ भी हो रहा है वो मेरे तजुर्बे पे हो रहा है। लेकिन इस तजुर्बे में एक कमी और चेक करनी पड़ेगी कि अभी आपने अगर तीन महीने का डाटा देखा है तो धोखा यह हो सकता है कि अगले तीन महीने बाद उसका उल्टा आएगा, है ना। आपने अगर, अ, किसी शेयर को आईआरसीटीसी तो सभी जान रहे हैं, तो मैं उसका एग्जांपल बार-बार दे रहा हूं कि तीन हजार से छह हजार जाते हुए देखा, तो आगे छह हजार से तीन हजार की भी यात्रा है, तो वहां धोखा हो सकता है। इसलिए मैं आपसे कहता हूं जल्दी मत करो, डोंट जंप टू कंक्लूजन। ये कंक्लूजन तक जल्दी, अ, भागने की जल्दी किसको है? गरीब को जल्दी अमीर होना है, उसको छलांगे मारनी है। और अमीर को क्या बात है, अमीर ये समझ चुका है कि भाई छलांगे मारने से तो मैं पहले बहुत बार अपने पैसे को आधा कर चुका हूं, अब मुझे छलांग नहीं मारनी है। अब तो मुझे बस इतना सा करना है कि बाकी जो भी रास्ते अवेलेबल थे मेरे आमने सामने यहां वहां, उससे थोड़ा बेटर। अगर मेरी दुकान मुझे 25% दे सकती है और पता लगे कि मैं अपने इन्वेस्टमेंट में 28% कमा सकता हूं, मैं करूंगा। अगर एफडी मुझे 6% दे सकती है और मुझे लगता है मैं यहाँ 7.5% कमा सकता हूं, मैं करूंगा। फिर धीरे धीरे मैं उसको साढ़े आठ, नौ, दस, ग्यारह तक के ले जाऊंगा। कैसे ले जाऊंगा? अपनी स्किल से, अपने नॉलेज से, अपनी स्टॉक पिकिंग को थोड़ा ठीक ठाक बनाऊंगा। अब क्या होता है, जितने भी <clears throat> कम जानने वाले लोग हैं, गरीब लोगों की मैं बात करूं कि यहां से गरीब, हाँ मैं बार बार बात कर रहा हूं दोस्तों, आपके पॉकेट में कितना पैसा, आपकी कैपिटल कितनी है, उस पर डिपेंड नहीं करता है। ये बाद में साबित हो जाता है कि आपके पिताजी आपके नाम पे 10 करोड़ छोड़ के चले गए, लेकिन अगर आप यहां से गरीब हैं तो आप खत्म हो जाओगे, आप जीरो पे चले जाओगे। और आपके पिताजी आपके नाम पे कुछ नहीं छोड़ के गए, कोई विरासत नहीं मिली आपको, लेकिन यहां अगर आपकी अमीरी है तो आप अपने हजार रुपए से धीरे धीरे 1 करोड़ बना लोगे, और वो 100 करोड़ भी बनने वाला है अगर आप उस रास्ते पे इसी शिद्दत से, उसी तरीके से अपने आप को इम्प्रोवाइज करते हुए चलते रहे। तो मैं यहां बात कर रहा था कि जो यहां से गरीब लोग हैं वो क्या करते हैं, दिन भर पैसे की बात करते हैं। वो दिन भर ये बोलते हैं कि नहीं यार पैसा दुनिया में बहुत जरूरी है। लोग कहते हैं कि पैसा सब कुछ नहीं होता है, लेकिन खुदा नहीं होता, लेकिन खुदा से कम भी नहीं होता, और पैसा तो चाहिए, इसके लिए चाहिए, उसके लिए चाहिए। और फिर डिप्रेस होके, क्योंकि आप, आपने अपने आप को एक अनरिजनेबल ऐसा टारगेट दे दिया है कि बहुत दूर है, तो आप क्या करोगे, आप टाइम पास करने लग जाओगे। उस प्रेशर में हो सकता है आप रील देख रहे हैं Instagram की, हो सकता है आप क्रिकेट का स्कोर जान रहे हो, हो सकता है आप पॉलिटिक्स की बातें बगैर किसी पर्पस के किए जा रहे हो। मैं ये नहीं कहता कि पॉलिटिक्स में आपको इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, लेकिन सिर्फ मनोरंजन के लिए बात कर रहे हो या फिर सच में उसमें कोई एक्टिव रोल लेने वाले हो, तो ऐसे करके आप टाइम पास करने लग जाते हैं और जब काम का मौका आ जाता है तो टाल देते हैं। जबकि यहां से जो अमीर इंसान है वो क्या करता है, अपने आप को हर कदम थोड़ा सा इंप्रूव करने के लिए कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ करता जाता है। आसपास के लोग बोलते रहते हैं, कहाँ लगा रहता है यार तू, यहाँ हम सब मस्ती कर रहे हैं, तू क्या मतलब पैसा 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 करके ऐसे भागता चला जा रहा है। धीरे धीरे पहले तो आप ऐसा करोगे घबराहट में, क्योंकि आप एक 100 में से 90 लोगों की बजाय 10 लोगों वाला रास्ता या 5 लोगों वाला रास्ता चुन रहे हो, तो आपको सबसे बड़ा प्रेशर है कि यार मैं जो कुछ भी सोच रहा हूँ, मान रहा हूँ कि ऐसा नहीं हो 20 साल बाद मेरा कट जाए, मैं, मैं सबसे पीछे रह जाऊं। तो आप घबराए हुए रहते हैं, तो बहुत बहुत टाइम घुसे रहते हो, स्क्रीन में घुसे रहते हो, स्टडी में घुसे रहते हो। लेकिन धीरे धीरे जैसे आपका भरोसा बढ़ता जाता है ना, तो आपकी वर्किंग में एक कमाल की बात आती है कि आप 10 मिनट में, आधे घंटे में, 1 घंटे में वो खास सूचना, वो खास स्टडी करके आ जाते हो जो कल आपको 10,000 या 1 लाख रुपए देने वाली है।
यही तो आज़ादी है। तो ये आज़ादी की तैयारी करनी है दोस्तों आपको। यहाँ पे मैंने आपको ये सारी बातें बता दी है कि अगर आपको सच में यहाँ पे 100 करोड़, 500 करोड़, 1000 करोड़ की यात्रा करनी है, तो जब शुरुआत होगी ना, तब दुनिया को तो यकीन होगा ही नहीं, आपको भी नहीं होगा, और फिर भी आपको इसलिए चलते रहना होगा क्योंकि अभी आपके जानने में यही एक बेहतर बेहतर रास्ता है। और अगर मैं हर दिन अपने आप को एक एक कदम आगे बढ़ाता जाऊं ना, तो गति और मुक्ति वाली यात्रा हो जाएगी कि हाँ, अगर मैं बढ़ रहा हूं तो फिर मुझे अच्छा लग रहा है, मैं अगले दिन और करना चाहता हूं। ऐसे सीखते हुए काम करते रहिए। आप अपने आप को ये बिल्कुल मत बताइए कि मैं छह साल से बाजार में हूं और अब मुझे कोई क्या सिखा देगा। आप भली 26 साल से बाजार में हो, मैं हूं, हर शाम में सीखता हूं और किसी से भी सीखता हूं। मैं अपने स्टूडेंट से, अपने ट्रेनी से भी सीखता हूं, क्योंकि उसने जो तजुर्बा लिया है वो तजुर्बा मैं तो नहीं ले ले रहा। जो घटना उसके साथ हुई है वो मेरे साथ भी हो ये तो जरूरी नहीं है, लेकिन उसके तजुर्बे की वजह से मुझे कई बार एक नया इंसाइट मिल जाता है। तो वो मेरे गुरु हैं, मेरे हजारों लाखों गुरु हैं, और मैं हर रोज सीखूंगा। और जैसे जैसे लोग कहते रहेंगे कि सर आपको बहुत नॉलेज है, वैसे वैसे मुझे पता चल लगता जाएगा कि कितना सीखना बाकी है, मुझे आता ही क्या है। यही बात आपके अंदर अगर आती चली जाए तो फिर आपकी जिंदगी का थ्रिल कभी खत्म नहीं होगा। जिंदगी का मजा आना चाहिए ना दोस्तों, यार नंबर के लिए तो पैदा नहीं हुए आप। मैं बार बार कहता हूं कि पैसा दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है। इंसान ने ऐसे पांच छह बड़े बड़े झूठ बनाए जो उसकी जिंदगी को मदद करने के लिए थे। एक सिस्टम बनाया था हमने, जैसे एक बच्चे को आप गुड लिख के देते थे और बहुत खुश हो जाता था। उसको पता नहीं कि भैया मेरी मैडम का जो रेड इंक का पेन है उससे सिर्फ उसको थोड़ा सा ऐसे हिला के गुड करके एक स्माइली बना देनी है और मुझे ऐसा लगेगा कि वाह वाह क्या हो गया। वैसे ही जिंदगी में हर चीज है। तो हमने ऐसे कई सारे झूठ डिजाइन करके रखे हैं, उसमें पैसा है, उसमें करियर है, उसमें मैरिज या घर है, जो हमने उसको बनाया था, उसका सही इस्तेमाल करें तो जिंदगी आपकी जन्नत बन सकती है। लेकिन अगर आप उसमें उलझ गए हैं तो इसका मतलब आपने उसको कुछ और समझ के अपना लिया। ऐसे ही भगवान है, धर्म है, आप उसको क्या अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, आजाद करने के लिए लेके आए थे और आप उसके गुलाम बन जाते हैं तो गड़बड़ हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप सच को जानने की कोशिश खुद करेंगे, संदेह करो, सवाल खड़े करो, सवाल के जवाब ढूंढो, एकदम से नहीं मिलेगा, लेकिन धीरे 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 आप ऐसे सच पे पहुंच जाओगे जिसकी यकीन को कोई हिला नहीं सकता। तो दोस्तों, अमीर बनने के लिए जरूरी है आपका जिज्ञासु होना, आपका लगातार सीखने के लिए प्रयासरत रहना। आप आप लगातार सीखने की कोशिश करते रहो, जहाँ से जो मिले, और प्रैक्टिकल्स करते रहो छोटे छोटे। ये बात मैंने कही है आपसे कि भले आपकी जेब में आज सौ रुपया है, लेकिन वो सौ करोड़ बन सकता है अगर आप इस बात पे यकीन कर रहे हैं कि मैं यहाँ से अमीर जैसा होता है। और देखो ना, आपको बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज मिलेगी, उनकी बायोग्राफीज पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा कि जो लोग सच में अमीर हैं वो कैसा सोचते हैं। वो जल्दी से जल्दी अपने आप की ताकत दिखाने की कोशिश नहीं करते। वो ऐसे लोग नहीं होते कि वो <clears throat> अपने पास तीस चालीस हज़ार की सेविंग हो, उसमें पच्चीस हज़ार उधार लेके और एक आईफोन लाके और सबको दिखाएँगे कि देखो मेरा फ़ोन कितना। क्योंकि अगर आपकी चीज़ें आपसे बड़ी है तो ये तय हो गया कि आप छोटे हो। अगर आपकी कार दिखा के, आपका बंगला दिखा के या आपकी क्वालिफिकेशन दिखा के आपको ये बताना पड़े कि मैं कुछ हूँ, तो आप छोटे हो या आप खुद ही बता रहे हो। अगर आप बड़े हो तो जो चीज आपसे एसोसिएट होगी वो बन जाएगी एक ब्रांड। गांधी जी थे ना, गांधी जी ऐसे थे कि उन्होंने कितना कपड़ा पहना होगा, ऊपर एक कपड़ा छोटा सा, नीचे एक कपड़ा छोटा सा, लेकिन अपने आप में वो भी अपना एक बहुत बड़ा फैशन स्टेटमेंट था। समझने की बात है दोस्तों कि ब्रांड कैसे कैसे बनते हैं। इंटरनेट नहीं था, लेकिन इतना बड़ा ब्रांड अवेयरनेस तो कहीं आया नहीं कि आप लोगों को इतना कन्विंस कर लो कि वो चुपचाप जाके खड़े हो जाएँ, डंडा खा ले और उसके बाद भी हाथ ना उठाए। कैसे किया होगा? आप उसको ऐसे आस्था, श्रद्धा, देशभक्ति के नजरिए से मत देखिए। हाँ, आप लॉजिकल लोग हैं ना, तो आप ये देखिए, मैनेजमेंट की नजर से देखिए, साइकोलॉजी की नजर से देखिए कि कोई काम हुआ था तो कैसे हुआ था, उसके पीछे क्या चीज थी काम कर रही थी। अगर ये चीजें हम समझने की कोशिश करेंगे तब जाके कोई बड़ी स्टोरी हो सकती है। तो पहले यहाँ से अमीर होने की कोशिश करना है दोस्तों। जितना आप सीख सकते हैं उसके लिए सारे अरेंजमेंट हमने कर दिए। Zero Loss Option Trade पे आप जाके फ्री मटेरियल चाहिए, यूट्यूब चैनल पे जाइए, हमारे फ्री मटेरियल चाहिए, वहाँ से सीखिए। अगर आपको लगता है कि नहीं मैं कम समय में छोटा सा अमाउंट डाल के कोई पेड कोर्स लेना चाहता हूँ, वो कीजिए। जब उससे आपको कोई पॉजिटिव रिजल्ट मिले और ऐसा लगे कि और, और सीखना है और, और अगर मुझे फायदा होगा तो मैं फिर और सीखूँगा, तो अपने आप ही सारी यात्रा शुरू हो जाएगी और आपको जहां पहुंचना है वहां पहुंच जाएँगे। हमारा साथ आपके साथ हमेशा रहेगा। स्पीड अर्निंग डॉट कॉम आप कॉल कीजिए eight three eight one zero two one three four six, eight two six nine three nine nine three nine eight, nine six three double zero one five four five zero. अगर आप नहीं सुन पाए नंबर तो पॉज प्ले करके फिर से आप नोट कर लीजिएगा, बात कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, डिटेल लीजिए।
और सीखते रहिए दोस्तों। हमको आदेश कीजिए कमेंट में कौन से टॉपिक पे डिटेल में अब आप और जानना सीखना चाहते हैं। मैं उन असल बातों पे ज़्यादा बात करना चाहता हूं जो पहले आपके अंदर की तैयारी पूरी करा दे, क्योंकि मैं बार-बार ये बता चुका हूं कि 70% रोल है आपके कोर कंसेप्ट का, आपकी साइकोलॉजी का, और 30% रोल है बाकी सारे टेक्निकल इंडिकेटर्स और टेक्निकल एनालिसिस, चार्ट वार्ट ये सब करने का। लेकिन फिर भी लोगों का उस पर ध्यान क्यों रहता है, मैं अगले वीडियो में डिटेल में आपको वो साइकोलॉजी समझाने वाला हूँ। Thank you very much, bye bye.